असलाम अलेकुम ओलोफ यू कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे तो चलिए आज का व्लोग स्टार्ट करती हूं मैं और हमें जाना था मार्किट कुछ थोड़ा सा घर का सामान था जो हमें खरीदना था तो मेरे हस्बेंड जब आ गए साइड से तो फिर हम गए थे हमार के खाना वगएरा खाने के बार में तो कुछ हमने समान वगएरा लिया था घर का और यह कुछ टोस्ट वगएरा हमने टोस्ट वगएरा के पैकिट और केकरस वगएरा यहां से लिये थे बेकरी से और यहां पर यह काफी दिन पहले कि मेरे पास वीडियो सकते हैं कि जितने भी हमापस चीज़े आई हुई हैं और काफी अच्छे मिल रही है और चाहें तो जाकर ले सकते हैं मैं आपको प्रोपर एड्रेस इसका दूंगी इंशाललह और अभी वहाँ पर काफी और भी वराइटी आई हुई हैं और एक दो दिन में मैं फिर से वीडियो वहां की डालूंगी और जैसे कि मैंने बताया था आपको ये काफी दिन पहले की मेरे पास वीड दुपारा से क्योंकि मेरा बेटा और मेरें हस्बेंड वगेरा कपरें निकालते रहते हैं और तभी वहाँ हेश्ञे उन दोनों अपर नों को हमेशा बी excitement कर दे होते हैं और बीच में से कपड़ें निकालने के बाद में पूरा जो चौरवण धाये पूरी अलमीरा मैसी हो जाती है तो आज मैंने इसको भी सेट किया है और यह देखें एक तम मैंने इसको क्लीन कर दिया है और यह 5-6 दिम बाद फिर से ऐसी ही हो जाएगी तो इसलिए मैं इसे टाइम टू टाइम सेट करती रहती हूं उसके बाद में यह मैंने कुछ कपड़े निकार ले थे जो की ए पहनने थे तो इनको भी मैंने रख दिया है लग निकाल के और यह थोड़ा सा और जगे मिल गई है मेरे कपड़े रखने के लिए और यह मेरे मिटे की डॉल है जिसको उसमें इतनी पिटाई की है और उसके सर पे भी काफी अच्छी खाजी चोट लगी है और निशान अपने असबेंड से इसको एलफी से मैंने स्टिक करवाया था उसके बाद में मैंने उसको रख दिया था पॉक्स में ताकि वो फिर से उसे डैमेज ना कर दे कि मुझे इसकी एडॉल बहुत जादा पसंद है उसके बाद में आज काफी दिनों के बाद मैं आपके साथ शेय किया है धुरा सा आपके लिए तो सबसे पहले मैंने सारे फनीचर की डस्टिंग की थी कॉलीन से उसके बाद में मैंने अच्छे से की लगाई थी जाडू जो कि काफी सारा डस्ट था वो मैंने बैट के नीचे से निकाला था और एक चोटू सा डस्ट पीन मैंने रखा होते हैं जितने भी उन रैपर्स से यह बहरा होता है और उसके बाद मैंने पोच्छा लगा दिया था मोप लगाने के बाद में मैंने नहा लिया था अच्छे से उसके बाद में मैं बनाने लगी थी चिकन आज मैंने यह वाला बड़ा बड़ा पैन लिया था चिकन बनाने क एलिए तो मेने प्यास की अचोन्न करके रखी तर उसके बाद में में gouvernement को फ्राइ किया था अर्डॉ ऑप़ए करने के बाद में इनको निकालना था और मीडियम फ्लेम पर मैं इन ऑछे से फ्राइ कर रहा थी और इनको करना था मुझे डाउक ब्राउंग इस तरह से मैंने एक प्लेट में इनको निकाल लिया है ये देखें सारा एक्स्ट्रा ओयली बाकी जो रहता है उसी में मुझे चिकन को बनाना था इसलिए मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा ओयल पहले ही इसमें एड कर लिया था तो ये सबी प्याजे मैंने निकाल लिया है सारी ऑनियांस मैंने बहार निकाल लिया है उसके बाद में मैंने डादे पेसमें मखhanें जो की मेरी ईदी के समान में ये पैक्किट आया था तो मैंने फ्राइ में मखाने पें फ्राइम बैप लो फ्राइम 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 क्या है थोड़न बोल अन्लो तो उसे मलगा है और हमश्च निकाल लिए टीग पड़न म parfait है तो इनके अंदर ऊइल काफ़ी साल चला जाता है तो इसलिए थोड़ा सा मीडियम रखें फल्म को और नीड़ाय को फ्राइ कि लिया अउली को फ्राइ हो गये हैं approach जिंजर 0 लेक और ओनियेंट का पिस्ट डाल है अच्छी क्वांटिती ने मैंने में इसमें पेश्ट डाला है क्योंकि चिकन में फिर ग्रेवी अच्छे से वोती है तो ऑर भी जादा पेस्ट आता है तो मैंने सब फैस्ट ऑल्ने के बाद में थुड़ा सा इसमे वाटर एक है और इसको मैं भूल लोगी थोड़ी सी और इसके बाद में अज़ों और इसके बाद में ने थोड़ा सा सॉल्ट में एड़ कर दिया था लास्ट में और थोड़ी सी मैंने इसमें लालमिच्च एड़ की थी क्षमेरी लाल मिर्च सब्सी करना है और लो फ्लेम पर फोड़ दिया है मसाले को अच्छे से बुनने तक के लिए ताकि मसाला अच्छे से बुन जा उसके बाद में ये मखाने और प्यास मेरी फ्राइब हो चुकी है उसको मैं चेक कर रही हूं ये मुझे प्यास हो गई थी ठंडी और अच्छे से क्रंची भी हो Honig Zentिट तरह से हमोथ इस तरह से तहरा चुट हो रही थी काफी प्यास तो च्छिट ठंडी हो चुकी थी कि प्यास मेरी थाय की से और और सिसके बाद में इसनुमिगाने भी स्यरस्ट करने थे ये बोच्छ जादा गरम तो मुझसे नहीं हो पारे थे और काफे टायम भी यस लिए मैंने हास से इसको Corporate gives me युजय मेंें इता है मेरत daran एक झाल आड़ एक आड़ahu नहीं से और जीमादागा न श्रुणदा प्यास को में जड़ 수ैनीे हुआँ से इस मैं मेंसे में गूतап नो बादिया नहीं और तीनों चीज़ों को मिक्स करके आप एक पाउल में या किसी जार में या किसी भी छोटे से बॉक्स में आप इसको स्टोर कर सकते हैं और जब भी आप चिकन का कोर्मा बनाएं तो उसमें एड करें और काफी अच्छा इससे टेस्ट आता है इसमें और यह देखें इस तरह स मैंने मिक्स करके रख लिया है और मसाला मेरा अल्मोश भूण चुका था अच्छे से काफी टाइम हो गया था मसाले को भूंते हुए तो अब मैंने इसमें जो अच्छे से मैंने बॉश करके रखाता चिकन उसको मैंने काश लगा के रखा था चोटे-चोटे मैंने काश और दही के साथ मेने जिओं दूर मिक्सचर एड्ड किया था प्याज मखाने और जिओ को अशाय और उन तीनों का मिक्सचर जो था वो यहन कंटरी का दिया है और हलका सर उसमें डिया है प्रच में सब और अध की आड्ड किया और एक छोटे से मैंने box में इसको store करने के लिए रग दिया है और इसको मैं store कर लूँञा, नेक्स टाइम तब भी मुझे बनाना और चिकन कॉर्मा तो मैं उसमें add कर लूँगी और इससे gravy काफी अच्छी हो जाती है ठीक हो जाती है और तीष्ट का बढ़ जाता है इसलिए मैंने में इसकोredit twelve ने कर लिए है फुटा सा बना के इसरों भी कर लिया है फुटा 1 बनाया है और ज़ो सब्सक्राइब ये रभी किने जिसे में कर दिया है इसहीं में डाल दिया है मैंने इसको तो यह देखे मम पर से इसको एड किया है और जो मैंने दूसरा वाला रखा था उसमें मैंने मिक्स करके रखा है साथ में ताकि फिर से मैं स्किपना कर दू, भूनना जाऊं उस दाइम इसलिए मैंने जो स्टो किया है उसको मैंने मिक्स करके रखा है coconut powder के साथ और अभी मैं यहाँ पर taste कर रही हूँ ताकि यहाँ पर कुछ भी कमी हो salt में या spices में तो मैं वहाँ पर add कर सकती हूँ और अभी मुझे इसमें add करना था chicken masala जो की मैंने बाहर से ही मंगवाया है और काफी अच्छा यह chicken masala है और काफी अच्छी खुश्बू चिकन में आती है कोई भी recipe अगर आप बना रहे हैं तो कॉर्मे में थोड़ा ज़ादा डाला था मैंने और यह देखें काफी अच्छा इसमें oil उपर आने लगा था और यहाँ पर अच्छे से सजी masala को घुनने के बाद में आप यहाँ पर अपने अपोडिंग यहाँ पर फोटर एड़ कर सकते हैं जितना आप चाहें उतना थीक रख सकते हैं इसको और मैंने थोड़ा सा पानी यहाँ पर एड़ किया था उसके बाद में मैंने पंदरा से बीस मिनिट इसको कुप किया था मीडयम फ्लेम पे और उसके बाद में थोड़ा सा अरदनिया चौप दरक लेखा था उसको भी मैं यहआ यह अपर से घ्री था genteuk principle बार अच्छे से उंदे अपर आ गया है और यह वह अच्छा डेम इसमें आ गया है और उसके बाद में मैंने, एक बार फिर से इसको कवर कर दिया है, और गेस की फ्लेम को कर दिया है मैंने औल यह देखें, चिकन कॉर्मा मेरा रेटी है और अब मैं इसको एक बार अच्छे से चेक कर लूँगी कि अच्छे से गला है यह नहीं तो यह देखें यह अच्छे से टैंडर हो गया है एसली यहाँ पर यह टूट रहा है और तो मैं सर्फ कर लूंगी प्लेट में क्योंकि आप भी खाना नहींद खाया था तो यह दीके मैने एक बेट में सफर लिया है और यह काफी टेश्टी बनाता है और जादा इसपाइस में इसे में यूज नहीं किए है कश्मीरी लाल मेट सिर्फ着 ब States लिये डाला चाता है वह ज़ादा स्पाइसी नहीं होता है तो मैंने खा खाना खाने लागे थी और ये नख्स टии का है तो मैंने टोरी बनाई थी और मुझे थोड़ा सा सोल्ट जाधां लगा था, तो मैंने थोड़ा गोला बना बना था और सिके बारा ऐर दोस के लिए मैं वेटर स्थैंटी बनाई थी तो सिक थик था यह तो अभी मैं इसको थोड़ा सा पानी एड़ करके थोड़ा सा मुझे पतला करना था तो आगे का व्लोग में शूट नहीं करता ही तो इंशालला फिर मिलूंगी नेक्स व्लोग में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलती हूँ नेक्स व्लोग में तब तक के लिए अल्ला हाफिस दौाओं में याद रखें